आज आपका द्वितीय पाली में class 9th का उर्दू का और आपका हिंदी का एग्जाम होगा। तो अभी के इस वीडियो में हम लोग समझेंगे कि हिंदी के प्रश्न पत्र कैसे आप डाउनलोड कर सकते हैं उत्तर के साथ, और उर्दू का भी ऑब्जेक्टिव का उत्तर आप कैसे देख सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए हिंदी का पीटीओ का प्रश्न पत्र इसी रूप में तैयार किया गया है। इसका ऑब्जेक्टिव जो 60 पूछा गया था, 50 का आपको जवाब देना था, इसकी चर्चा हम लोग कल किए थे। कल के क्लास में सब्जेक्टिव का भी उत्तर बताया था, बस यहाँ पे देखिए जो पैराग्राफ वाला था, जो यहाँ पे गद्यांश पूछा था, इसकी उत्तर हम लोग चर्चा नहीं किए थे क्योंकि यहाँ पे थोड़ा सा दिखाई नहीं दे रहा था। लेकिन आज पूरा मैं आपके लिए उत्तर तैयार कर चुका हूं हिंदी का, अर्थात कि पूरे सब्जेक्टिव और ऑब्जेक्टिव का उत्तर। चलिए सीख लेते हैं कैसे डाउनलोड करेंगे। और सबसे पहले समझ लीजिए कि सब्जेक्टिव का उत्तर आपको कैसे लिखना है, किस प्रश्न में किस कितना प्रश्न पूछा गया और कितने प्रश्न का आपको जवाब देना है। यहाँ पे देख लीजिए 9th में आप जाएंगे आज एग्जाम देने, 9th के अगर आप परीक्षार्थी हैं तो मातृभाषा हिंदी का प्रश्न पत्र पीटीओ का इसी रूप में आएगा। यहाँ पे देख लीजिए पीटीओ का ओरिजिनल question paper है। ऑब्जेक्टिव में तो कल भी चर्चा किए थे, आगे मैं बता दूंगा, वेबसाइट पर भी अपडेट है, तो 60 में से आपको 50 बना देना है। फिर यहाँ पे नीचे की तरफ बढ़ेंगे तो देखिए सब्जेक्टिव का उत्तर, तो सब्जेक्टिव के उत्तर में पहले गद्यांश पूछा गया है, पहला का क है, उसमें से उत्तर खोज खोज कर लिखना था, तो यहाँ पे उत्तर मैं आपके लिए तैयार कर दिया हूँ। कल के कल के क्लास में तैयार नहीं हो पाया था, लेकिन आज देखिए आपके लिए पीडीएफ में ऐड कर दिया गया है गद्यांश का उत्तर। फिर पहला का ख भी गद्यांश था, तो उसका उत्तर यहाँ पे मैं आपके लिए खोज खोज कर लिख दिया हूँ। अब उसके बाद आगे आपसे निबंध पूछा गया, तो यहाँ पे प्रदूषण पर निबंध आपके लिए तैयार कर दिया गया है। फिर आपके लिए देखिए पूछा गया था प्रधानाध्यापक के पास एक आवेदन पत्र लिखिए अवकाश के लिए, तो यहाँ पे वो भी आपके लिए आवेदन पत्र तैयार कर दिया गया है। आगे बोला था 5 प्रश्नों का उत्तर दीजिए, बुक से प्रश्न था तो 1 2 3 4 5 का उत्तर यहाँ पे है, और 100 प्रसंग व्याख्या से एक प्रश्न था, तो यहाँ पे आपका उत्तर यहाँ पे लिख दिया गया है। इस तरह आप सब्जेक्टिव में बस इतना ही आपको उत्तर लिखना है। तो चलिए अब चर्चा कर लेते हैं कि कैसे पीडीएफ वगैरह डाउनलोड करेंगे और ऑब्जेक्टिव का उत्तर कैसे देखेंगे। का जो आपका उर्दू का एग्जाम है और हिंदी का मातृभाषा हिंदी का, तो उसका ऑब्जेक्टिव सब्जेक्टिव का उत्तर पूरा पूर्ण रूप से अपडेट कर दिया गया है। इसके लिए आपको क्या करना है, अपने मोबाइल फोन का कोई भी ब्राउजर ओपन करके गूगल सर्च बॉक्स में इस चैनल का नाम इस तरह A r carrier point जो स्पेलिंग लिखा हुआ रहा है वो स्पेलिंग सही सही टाइप करके सर्च करेंगे, आपके सामने सर्च रिजल्ट आएगा। सबसे ऊपर शो होगा A R carrier point dot com website. Simple से आपको इस वेबसाइट पर क्लिक करना है और नीचे की तरफ स्क्रॉल डाउन करना है। जैसे ही आप नीचे की तरफ बढ़ेंगे थोड़ा सा, तो यहाँ पे मिल जाएगा class 9th का सेक्शन। अगर आप उर्दू की परीक्षा देने जाते जा रहे हैं तो यहाँ पे एमटी उर्दू वाले पोस्ट पे जो दूसरे नंबर पे शो कर रहा है इस पे क्लिक करके अपना उत्तर देख लीजिएगा। अगर आप हिंदी की एग्जाम देने जा रहे हैं तो यहाँ पे 9th Mt hindi है सबसे ऊपर, सिंपल से आपको इस पोस्ट पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे क्लिक करके आप नीचे की तरफ स्क्रॉल डाउन करेंगे तो ऑब्जेक्टिव का पूरा यहाँ पे प्रश्न पत्र लगा दिया गया ताकि आप समझ पाए इसी प्रश्न पत्र से आपका एग्जाम हो रहा है। यहाँ पे 60 ऑब्जेक्टिव का उत्तर है, कोई भी 50 आपको देखकर यहाँ से लिख लेना है। फिर यहाँ पे नीचे की तरफ बढ़ेंगे तो सब्जेक्टिव का जो मैं पीडीएफ दिखा रहा था वो डाउनलोड करने के लिए यहाँ पे सब्जेक्टिव क्वेश्चन आंसर का पीडीएफ बना है, क्लिक here है, इस पर क्लिक करके आप डाउनलोड कर सकते हैं। जैसे ही क्लिक here पे क्लिक करेंगे, मैं क्लिक करके दिखा रहा हूं, देखिए मैंने क्लिक किया और थोड़ा सा आपको वेट करना है, आपके सामने देखिए डाउनलोड होकर ओपन हो गया। मैं खोलकर इसको पूरा यहाँ पे दिखा दे रहा हूँ किस रूप में इसका उत्तर अपडेट किया गया। तो देखिए यहाँ पे सब्जेक्टिव का पूरा यहाँ पे उत्तर है। क्लिक करके सब्जेक्टिव का पीडीएफ आप डाउनलोड कर सकते हैं। पीडीएफ आपसे मान लीजिए नहीं डाउनलोड हो पाता है तो यहाँ पे पिक्चर फॉर्मेट में देखिए कल पैराग्राफ का उत्तर नहीं था गद्यांश का, तो यहाँ पे गद्यांश का उत्तर है, पूरा यहाँ पे उत्तर अपडेट कर दिया गया। तो यहाँ से आकर भी आप देखकर लिख सकते हैं। नाइन्थ के परीक्षार्थियों का आज उर्दू का एग्जाम है और हिंदी का, तो दोनों का प्रश्न पत्र ऑब्जेक्टिव सब्जेक्टिव के उत्तर के साथ जल्दी से आकर A r carrier point dot com website के class 9th वाले सेक्शन में देख लीजिए। आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।